हेलो दोस्तों, नमस्ते। My news tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। आज दोपहर आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं, उनका मूड कैसा है, उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है, उनका एक्शन क्या होगा और उनकी डीप फीलिंग्स क्या है आपके लिए। तो कलेक्टिव रीडिंग है डियर, और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और आपसे जितना भी एनर्जी रेजोनेट है उतना लेना है और बाकी को जाने देना है। रिलैक्स हो जाइए, एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्की दिव्य शक्ति गाइड करें, standard master spirit guide guide करें, अर्थ मदर फेरी मदर गाइड करें, दिव्य ऊर्जा दिव्य शक्ति गाइड करें, एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, गाइड करें। ओम भूर्भुवः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात्। एंजल्स प्लीज गाइड करें आज दोपहर की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स के फीलिंग्स, तो इमोशंस और फीलिंग्स सोचने की है। एक्शन लूं, क्या करूं, मुलाकात करूं या आपके तरफ बढ़ूं। Flowering, chariot, celebration, comparison, the outsider, going with the flow, new vision, separation, isolation, ठीक है, going with the flow, new vision, separation, isolation, abundance. Hmm, the deck से है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, और आपकी जो दिव्य शक्ति गाइड करें। Going with the flow, angels please guide करें, एंजल्स प्लीज गाइड करें। आज दोपहर की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की एंजल्स प्लीज गाइड करें, शक्ति गाइड करें।
एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें और आगे दिव्य शक्ति गाइड करें। King of swords, four of swords, stuck वाली energy, four and the outsider, ठीक है। मोरालिटी, मैं कहने का मतलब यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर इस वक्त स्टक एनर्जी में है, किसी सिचुएशन में या खुद को बंधा हुआ फील कर रहे हैं, या इनके लाइफ में कुछ ऐसे ऑब्स्टिकल हैं जो थर्ड पार्टी से रिलेटेड हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं पर आपकी जो वाइब्रेशन है वो बहुत फील कर रहे हैं, positive vibration. Three of cups की vibration, three e celebration, three of cups, three three की वाइब्रेशन है। एंजल नंबर थ्री थ्री आप लोग अगर देख रहे हो तो एंजल्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं इस वक्त। Seven of cups, seven number यानी हीलिंग नंबर भी है, टेम्परेंस, हीलिंग हो रही है या फिर मिलने की प्लानिंग चल रही है। एंजल्स प्लीज गाइड करें। नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। देखिए बंदा या बंदी जो भी हैं चेंज चाह रहे हैं, स्टक हैं, समझ नहीं आ रहा कि क्या डिसीजन ले, ठीक है। द चैरियट, द चैरियट, देखिए ये तो चीज़ सही है कि वो स्ट्रांग डिसीजन अभी नहीं ले पा रहे हैं, बट ये ज़रूर है कि चीज़ें भी दबा रहे हैं, छुपा रहे हैं और वो एक्शन भी लेना चाहते हैं। आज दोपहर की एनर्जी प्लीज गाइड करें। हैवी एनर्जी है, मूड स्विंग्स वाली है, टेन ऑफ सोर्ड्स की energy, four of swords, the magician, the fool, queen of swords, eight of swords, the wheel, nine of cups, the devil, four of cups. ठीक है, इस कार्ड को मैं बाद में क्लियर करती हूँ, ठीक है। सोर्ड्स, कप्स, हम्म, देखिए यहाँ पे सोर्ड्स की एनर्जी स्ट्रांग है, है ना, strong energy, Libra, Aquarius, Gemini, Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo and Sagittarius, ये स्ट्रॉन्ग यहाँ पे साइन है। बट व्हील आया है तो सारे साइन लोग देख सकते हो, चैरियट है तो सारे साइन के लोग देख सकते हो। देखिए ये बंदा आपके लिए लॉयल है, शायद ये आपको समझा नहीं पा रहे हैं कि आपको वो कितने पसंद करते हैं और आप उनके लिए कितने खूबसूरत हो। तो हो सकता है कि यहाँ पे बहुत सारे viewer, the outsider four of swords की एनर्जी है, तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स इस वक्त आप लोगों से कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है। टेन ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी है, और यहाँ पे देखा जाए तो कुछ व्यूअर्स यहाँ ऐसे हैं या आप अपने लाइफ में कुछ सेलिब्रेट कर रहे हो, घूम रहे हो, दोस्तों के साथ सेलिब्रेट कर रहे हो, मार्केट जा रहे हो, शॉपिंग कर रहे हो। कुछ व्यूअर्स आप कहीं ना कहीं कुछ ऐसा कर रहे हो। कुछ व्यूअर्स की ये वाइब्रेशन है जो एक फ्लावरिंग की एनर्जी में है और the three of cups and celebration की एनर्जी। तो ये हमारे कुछ व्यूअर्स हैं, ठीक है। और कुछ व्यूअर्स आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपका बंदा चाहता क्या है, आपकी बंदी चाहती क्या है, ठीक है। तो कुछ व्यूअर्स आप हैप्पी हैप्पी दिख रहे हो और कुछ व्यूअर्स आप स्टक वाली एनर्जी में हो। तो मैं बोलना चाहूंगी घबराने की जरूरत नहीं, द मैजिशियन की एनर्जी है तो यहाँ आपके साथ ब्लेसिंग्स है। यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आप इंडिपेंडेंट हो, ठीक है, आप अपनी रिस्पेक्ट करते हो, लेकिन कभी-कभी जब आप उनको कंट्रोल किया करते थे तो उन्हें हीलिंग मिला करती थी, लेकिन आज आपने अपने इमोशंस को कंट्रोल कर लिया है, क्योंकि कुछ व्यूअर्स आप अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को देख रहे हो, अपने इंट्यूशन को फॉलो कर रहे हो, और अगर आपकी जॉब है, इंडिपेंडेंट हो, तो कहीं ना कहीं बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ कंपैरिजन किया जा रहा है, वो आपसे वो वाइब्स, वो हीलिंग नहीं मिल रही। लेकिन देखा जाए यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी है, एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये बंदा या बंदी जो भी हैं, ये कहीं से तो ये निकलना चाहते हैं और आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। हो सकता है वो कह भी सकते हों आपसे, ऐसा वो शो कर सकते हो कि मैं बहुत बिजी हूँ, मैं बिजी चल रहा हूँ, मैं काम पर फोकस कर रहा हूँ, मुझे वक्त नहीं मिल रहा। लेकिन यहाँ पे आप उनके दिलो दिमाग से नहीं निकल पा रहे हो। इस वक्त डिसीजन को लेकर ये बंदा या बंदी काफी सोच रहा है या सोच रही है, लेकिन मुझे लग रहा है व्यूअर्स यहाँ पे कुछ व्यूअर्स यहाँ आपकी वाइब्रेशन है। मुझे लग रहा है जब भी आप अपने पार्टनर से मिले हो आप उस वक्त कहीं ना कहीं परेशान थे, ठीक है। जब भी आप अपने पार्टनर से मिले हो उस वक्त बहुत सारे व्यूअर्स की एनर्जी कि आप परेशान भी थे, उस वक्त भी आपके अंदर एक अकेलापन था और इस पर्सन को पाकर आपको फील हुआ कि सारी चीजें, सारी जो फीलिंग्स होती है, जो ट्रू इंटेंशन होती है प्यार को लेकर, आपको इनसे फील हुआ और आपकी जिंदगी में आए और आपको अच्छा भी लगा।
और दोनों ने एक दूसरे को एक्सेप्ट भी किया, प्रपोज भी किया। लेकिन आज तक कुछ समय के बाद हमारे कुछ वर्ष आपके अंदर की जो फीलिंग्स है ना, वो आज भी तन्हाई में ही है, अकेलापन ही है। चाहे आप कितना भी कुछ कर लो, अच्छी पोजीशन हो सकती है, इंडिपेंडेंट हो सकते हो, आपकी पर्सनालिटी अच्छी हो सकती है, लुक वाइज भी बहुत अच्छे हो, दिमाग बहुत अच्छे से चलाते हो, लेकिन कहीं ना कहीं जब आप कंट्रोल किया करते थे शायद इन्हें अच्छा नहीं लगता था। और जिस वक्त ये आपकी ज़िंदगी में आए तो आपको भी ऐसा ही फील हुआ कि कोई मेरी ज़िंदगी में आया जो मुझे पीस और प्यार मिल रहा है, जो मुझे दे रहा है। लेकिन आपकी पर्सनालिटी पर भी ये काफ़ी अट्रैक्ट हुए और उन्हें हीलिंग होने लगा। उन्हें हीलिंग मतलब आपसे एक पॉजिटिव वाइब्स, खुशबू, मतलब होता है ना, ऑरा से एक पॉजिटिविटी आने लगी, वो वाली वाइब्रेशन आपसे आपके पर्सन को मिलने लगी और कुछ भी आपको भी होने लगी और दोनों तरफ हीलिंग होने लगी। लेकिन दोनों ही इस रिश्ते को लेकर सोचने जरूर लगे हो, लगे थे, लेकिन तन्हाई आपके अंदर भी है और आपके पर्सन के पास भी है। तो कहीं ना कहीं आप दोनों मिले हो तो दोनों ही उस वक्त एक तन्हाई, एक अकेलापन में थे। लेकिन मुझे लग रहा है आपके पर्सन को इस वक्त कोई डायरेक्शन नहीं मिल रहा डिसीजन को लेकर, बट आपके साथ टाइम स्पेंड जरूर करना चाहते हैं। तो कुछ व्यूअर्स आप लाइफ में एंजॉय करना चाहते हो, जीना चाहते हो और इंडिपेंडेंट भी होना चाहते हो कुछ व्यूअर्स, और कुछ लोग पहले से हो। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स जो स्टक वाली एनर्जी में है, द आउटसाइडर की एनर्जी में है, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपकी तरफ ब्लेसिंग्स जरूर है, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पे सेल्फ डिसीजन लेने की भी जरूरत है। कुछ तो लिया है और कुछ व्यूअर्स आपको लेने की जरूरत है। लेकिन इस वक्त जो भी आपके पर्सन है, मेल हो फीमेल हो, इस रिश्ते को लेकर ये काफी सोच तो रहे हैं। गलत हो या होता ना, सच या झूठ हो या कुछ गलत हो रहा हो, देखिए यहाँ पे अगर इक्वल रिस्पेक्ट है और एक दूसरे के फीलिंग्स को आप लोग अच्छे से समझते हो तो कभी कभी एक्सेप्ट करना पड़ता है। लेकिन जो इंसान बार बार आपका दिल तोड़ रहा है और स्टक कर कर छोड़ कर चला जाता है तो बाबू यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपको सेल्फ डिसीज़न लेने की ज़रूरत होती है। और इसके बाद आप कुछ गेन भी करोगे, चाहे वो ब्लेसिंग्स हो या आपके पार्टनर का ट्रू इंटेंशन हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ दिख रहा है, ये पर्सन आपके लिए लॉयल है और एक्शन लेना चाहते हैं। लेकिन यहाँ कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर ऐसे भी हैं जहाँ वो चाह कर भी नहीं निकल पा रहे हैं। जबकि इनकी दिल इच्छा है कि वो आपकी तरफ़ एक्शन लें, दोबारा से इस रिश्ते पे काम करें। तो ये पर्सन कहीं ना कहीं स्टक हैं और जहाँ से ये निकलना चाहते हैं, वो निकलना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ पे स्टक हैं और बंधा हुआ फील कर रहे हैं। कुछ इसकी, इनकी परेशानियाँ हो सकती है, कुछ मजबूरी भी हो सकती है, या फिर इनके लाइफ में जो फीमेल है, ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, कहीं ना कहीं किसी प्रकार से ये आप दोनों के बीच खड़ी हैं, कंट्रोल करना, इंटरफेयर करना, मैनिपुलेट करना। और ये पर्सन के लाइफ में कोई ये फीमेल है तो ये आप में और इस फीमेल में कंपैरिजन कर रहे हैं। ये पर्सन अपने आप को हिल करते हुए नज़र आ रहे हैं। किसी प्रकार का सोचते सोचते इस पर्सन को किसी प्रकार का बहुत बड़ा तो मैं नहीं देख पा रही, लेकिन छोटा मोटा स्ट्रेस की वजह से थोड़ी सी मुझे हेल्थ इशू दिख रही है। बहुत बड़ी हेल्थ इशू नहीं यहाँ पे, लेकिन हाँ स्टक सेपरेशन की वजह से। लेकिन यहाँ पे इमोशंस है और ये सक्सेस की एनर्जी है। कोई रास्ता ढूंढ रही है, कोई डायरेक्शन ज़रूर ढूंढ रहे हैं और आपकी पर्सनालिटी पे बस यूँ ही ये फिदा है। ऑन ऑफ़ सिचुएशन मुझे दिखता है क्योंकि बार बार आप लोग में सेलिब्रेशन एक्शन होता है, फिर जाके एनर्जी वहीं जाकर स्टक हो जाती है। ये पर्सन लेकिन एक इंसान होता है खुलकर एक्सप्रेस करना, ये खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं और आपको चाहिए आंसर, आपको चाहिए न्याय, आपको चाहिए डिसीज़न, क्या सच है और क्या झूठ है, ये हमारे व्यूवर्स को चाहिए। लेकिन मैंने आपको भी बोला कि कुछ व्यूअर्स तो आप सेल्फ डिसीज़न ले रहे हो, लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपको भी सेल्फ डिसीज़न लेने की जरूरत है।
यहाँ पे दिख रहा है बहुत सारे व्यूअर्स, यहाँ पे कोई तो है इनके लाइफ में जहाँ ये स्टक हैं। जैसे लगता है इंसान के लाइफ में वो खुशी नहीं, ज़िंदा तो है, जी रहा है, खा तो खाने के लिए, पीने के लिए, सोने के लिए वो ज़िंदा तो है, बट ना के बराबर, क्योंकि द आउटसाइडर है, नाइन ऑफ़ वॉन्ड्स है, एट ऑफ़ सोर्ड्स है। देखिए, हो सकता है किसी तरह का प्रेशर दिया जा रहा हो, कंट्रोल किया जा रहा हो, चाहे वो कितने लोग होते हैं ना, कस्में, वादे, धमकी, मैनुपुलेटिंग, बहुत सारे ऐसे थर्ड पार्टी होते हैं जो करते हैं, जहाँ आपके पार्टनर डरते भी कि आप कहीं आप पर कोई एक्शन ना ले ले, आपकी तरफ़ निगेटिविटी ना सेंड कर दे, वो आपसे फाइट ना कर दे, आपको ब्लेम ना कर दे, आपको बदनाम ना कर दे। तो बहुत तरह की बातें होती हैं जहाँ आपके पर्सन खुलकर नहीं कहते, क्योंकि ये आपको पसंद करते हैं। लेकिन जिस तरह की एनर्जी है फीमेल में और आप में, यहाँ कंपैरिजन भी हो रहा है, और इस वजह से ये बैलेंस चाहते हैं, हीलिंग चाहते हैं और रिश्ते में सक्सेस चाहते हैं और आपकी तरफ़ बढ़ना चाहते हैं। देखिए, मैं एक चीज गाइड करना चाहूँगी हमारे कुछ व्यूवर्स, अगर आपके आसपास कुछ ऐसी वाइब्रेशन है, कुछ निगेटिव लोग हो, फ्रेंड हो या कोई फीमेल हो या कोई मेल हो, अगर यहाँ पे आपको लगती है कि वो आपके लिए सही नहीं है, तो ये आपके लिए guidance है कि आप उसे डिस्टेंस में रहें, ठीक है। वो चीज भी आपको कहीं ना कहीं स्टक करती है। ये वर्क प्लेस पे हो सकते हैं, फैमिली मेंबर्स में हो सकते हैं, रिलेटिव हो सकते हैं, पार्टनर के लाइफ में हो सकते हैं, मदर सिस्टर उनकी हो सकती है। देखिए, कोई फीमेल है जो आपको अच्छी नहीं लगती, क्योंकि हो सकता है उनकी ट्रू इंटेंशन आपके लिए अच्छी ना हो। तो यहाँ पे कुछ भी आपके लिए guidance है, ये कुछ फ्रेंड सर्किल में भी हो सकते हैं, ठीक है। देखिए, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर चाहते हैं तो आपके तरफ़ बढ़ना, लेकिन ये कह सकते हैं कि मैं बहुत बिजी रह रहा हूं, जबकि ये झूठ बोल रहे हैं। वो लाइफ में उलझे हुए हैं, परेशानियों में उलझे हुए हैं। आप देखते हो यहाँ पे द आउटसाइडर है, नाइन ऑफ़ वॉन्ड्स है, यहाँ पे एट ऑफ़ सोर्ड्स की एनर्जी है। या लाइफ से फाइट कर रहे हैं, किसी और से फाइट कर रहे हैं, स्ट्रगल दिख रहा है, लेकिन प्यार आपसे करते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रांग है कि ये कोई डायरेक्शन ढूंढ रहे हैं और ये एक्शन लेना चाहते हैं। हो सकता है ये पर्सन आपसे बात करने के बाद या आपसे ये भी कहें बहुत बिज़ी चल रहा है, बहुत बिज़ी चल रही हूँ, बहुत बिज़ी चल रहा हूँ, वक्त नहीं निकल पा रहा है। और यहाँ पे कुछ व्यूअर्स हो सकता है कि आप भी काम में बहुत बिज़ी हो, उनके लिए वक्त आप भी नहीं निकाल पा रहे हो, और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर भी आपके लिए वक्त नहीं निकाल रहे हैं। ठीक है? कुछ व्यूअर्स आप भी अपने आप में बिज़ी हो, आप भी उनके लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे हो और ना ही खुद को अच्छी तरह से हील कर पा रहे हो। तो यहाँ पे कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कुछ वक्त आपको भी देना चाहिए, कुछ वक्त उनको भी देना चाहिए। हो सकता है दोनों के बीच में ये भी दूरियाँ आई हैं कि आप टाइम नहीं निकाल पा रहे हो, वो टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं। तो स्ट्रगल ये भी कर रहे हैं और कुछ व्यूअर्स आप भी कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे दिख रहा है कि एक नई शुरुआत चाह रहे हैं आपसे। और बहुत सारे व्यूअर्स मुझे लग रहा है द चैरियट की एनर्जी है। देखिए लॉयलिटी की एनर्जी है, पैशनेट एनर्जी है, लेकिन ये बंदा अभी भी दिमाग से सोच रहा है। स्टक वाली एनर्जी कह सकते हो, परेशानी वाली एनर्जी ज़रूर है, स्टक है, बंधा हुआ फील कर रहे, लाइफ में अच्छा नहीं कुछ लग रहा है, लेकिन फिर भी ये बंदा बैलेंस करके नहीं चल रहे हैं। ठीक है, क्योंकि ये अभी भी दिमाग से सोचा, लॉयलिटी आपके लिए, पैशनेट एनर्जी आपके लिए, लेकिन ये अभी भी दिमाग से सोच रहे हैं क्योंकि ये डिसीजन ले भी नहीं पा रहे। लेकिन ये कुछ चीजें हैं जो अच्छा इनके लाइफ में नहीं चल रहा है, लेकिन ये आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। सेवन नंबर इंपॉर्टेंट यहाँ दिख रहा है, सेवन सेवन की वाइब्रेशन। इस वक्त आप लोग सेवन नंबर देख रहे हो, स्पिरिचुअल नंबर, इंट्यूशन नंबर और यूनिवर्सल नंबर, हीलिंग प्रोसेस जो होती है सेवन नंबर। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन दरअसल यहाँ पे चीजें जो दबाई जा रही है वो है डिसीजन को लेकर। कुछ आप दोनों के बीच में अगर कोई डिसीजन लेने वाली बात है तो इसमें ये थोड़ा सोच रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ व्यूअर्स आप स्टक वाली एनर्जी में हो, आप भी नहीं सोते हो, लेकिन मन ही मन में दोनों एक दूसरे को स्पाइक करते हो। टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। हो सकता है हमारे बहुत सारे बस आप लेट नाइट जागते हो, सो नहीं पाते, बहुत देर के बाद आपकी नींद लगती है, और आपके पार्टनर भी। मुझे लग रहा है कि जैसे होता है ना, किसी ने किसी ने किसी ने इनका भी, इनके साथ भी कोई चीट किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री थ्री वाइब्रेशन है, तो यहाँ पे थर्ड पार्टी इशू है, ये फ्रेंड सर्किल में है या कोई और है।
किसी ने आपके पार्टनर को हट किया है और ये स्टक में, जिस तरह आप स्टक रहते हो कि इसने मेरे साथ बैक स्टेप किया है और वो किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहा है या कर रही है, अगर आप ऐसा सोच रहे हो या आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपके साथ धोखा देकर वो किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर के साथ भी कुछ ऐसी ही हुई है, ठीक है, उनको भी किसी के साथ चीट और धोखा हुआ है, ठीक है। लेकिन करेंट सिचुएशन में कुछ व्यूअर्स ऐसे भी हैं कि आप कहीं ना कहीं स्टक रह रहे हो अपने पार्टनर को लेकर, या आपके बीच में फ्रेंड सर्किल आए हैं, आप दोनों के बीच में आप दोनों का रिश्ता तोड़ने की कोशिश की गई है, या फिर कोई फ्रेंड है जो आप दोनों को अलग करने की साजिश कर रहे हैं, या कोई फीमेल है। लेकिन कुछ सच्चाई अगर आपके सामने आई है कि आपके साथ आपके पार्टनर ने आपको बैक स्टेप किया है और वो सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो बाबू यहाँ पे आपके लिए है कि सेल्फ डिसीजन लेने की जरूरत है, जिनके साथ इस वक्त चीटिंग और धोखा हुआ है। कुछ व्यूअर्स आज भी आपके साथ धोखा और चीट हो रहा है, ऐसा आपको लग रहा है, तो सेलिब्रेशन जहाँ हो रहा है तो यहाँ पे आपको सेल्फ डिसीजन इसलिए लेना है क्योंकि आप अपने दिल को निकालकर साइड में रख दिए हो और पेन आपको भी होता है, क्योंकि ये सोल है ना, वो तड़पता है, सोल को मत तड़पाइए। तो जब आप अपने दिल को प्यार नहीं कर रहे हो, ठीक है, सेल्फ डिसीजन नहीं ले रहे हो, सेल्फ लव नहीं कर रहे हो, तो अपने बॉडी को ही पेन दे रहे हो और आत्मा आपका जो हार्ट है वो रो रहा है। तो आप अपने सोल को प्रोटेक्ट करें, सेल्फ डिसीजन लें, ये ज़रूरत है। जो स्टक वाली एनर्जी जो आपको पता चला कि आपके पार्टनर ने आपको बैक स्टेप किया है, ये किसी थर्ड पार्टी के साथ है, ठीक है, और आपका होता है दिमाग कभी कभी काम नहीं करता है। देखिए गलतफहमियां भी होती है, फ्रेंड लोग बहुत ऐसे होते हैं कि आप दोनों में गलतफहमियां भी लाते हैं क्या आप लोग का प्यार इतना स्ट्रांग है तो आप दोनों को अलग कैसे किया जाए। तो कुछ साजिश यहाँ फ्रेंड लोग का भी हो सकता है, थर्ड पार्टी का भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टक एनर्जी से आपको निकलना है, ठीक है। थोड़ा सा सोचिए, खुद से प्यार कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर आपसे कांटेक्ट करने की लगातार कोशिश कर रहे हैं, आपके साथ डेट पे जाना चाहते हैं, सेलिब्रेट सेलिब्रेट करना चाहते हैं और आपको ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आपकी वाइब्स, आपकी जो वाइब्रेशन है उन्हें फील हो रही है और उन्हें हीलिंग की सख्त ज़रूरत है। और यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि बहुत सारे व्यूअर्स आपकी तरफ यूनिवर्स का सपोर्ट भी है और ब्लेसिंग्स भी है, बस समझने की ज़रूरत है। और बहुत सारे व्यूअर्स आपको लग रहा है कि आप किसी बंधन में हो। हमारे बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ ऐसे भी हैं, आप और आपके पार्टनर दोनों की वाइब्रेशन है कि किसी बंधन में हो, जहां उस बंधन में आप खुश बिल्कुल नहीं हो, क्योंकि यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपकी वाइब्रेशन है और आपके पार्टनर की वाइब्रेशन है।
इस जगह पे कोई मेल हो सकते हैं, इस जगह पे कोई फीमेल हो सकती हैं, लेकिन दोनों ही कहीं ना कहीं किसी के वजह से स्टक हो और आपको लगता है कि सारे कस्में वादे तोड़कर मैं आगे बढ़ जाऊं, या आप उनके पास चले जाओ या वो आपके पास चले आए, ठीक है। तो किसी के लिए मेल है और किसी के लिए फीमेल है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आप और आपके पार्टनर स्टक हो, बंधा हुआ फील करते हो, सब दीवारें तोड़ना चाहते हो, एक दूसरे से मिलना चाहते हो। तो ये थकावट मुझे कुछ व्यूअर्स आप मिरर करते हुए नजर आ, क्योंकि फरवरी का महीना भी है, टू टू की वाइब्रेशन है, तो कहने का मतलब यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आप और आपके पार्टनर इस एनर्जी में हो। और कुछ व्यूअर्स आपके साथ अगर आपके पार्टनर धोखा और चीट कर रहे हैं, मैं एक कार्ड क्लियर करूंगी जिन्हें लग रहा है कि मैं मेरे साथ धोखा हुआ है, मेरे साथ चीट हुआ है और आपके पार्टनर किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, मैं इनके लिए एक कार्ड जरूर निकालूंगी, ठीक है। जिनको अगर शक है कि आपके पार्टनर किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, जब यहाँ दिख रहा है कि हाँ किसी के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो क्या सच्चाई है, ये मैं लास्ट में एक कार्ड जरूर आप लोग के लिए निकालूंगी। आपके गलतफहमियों को दूर कर दूं। अगर सही है तो आप अपना डिसीजन ले लो, सेल्फ डिसीजन लो, सेल्फ लव करो, कुछ भी करो, लेकिन अपने आप को बदलो। तो इस कार्ड को लेकर देखिए, एंजाइटी भी बहुत सारे व्यूअर्स आपको हो रही है, आप सो नहीं पा रहे हो, सोच नहीं पा रहे हो, डायरेक्शन नहीं मिल रहा, खुल नहीं रहे, एंजॉय नहीं कर रहे हो, एक्शन चाहते हो, एक्शन नहीं ले पा रहे हो, और नहीं आपके पार्टनर का एक्शन आपकी तरफ हो रहा है। तो यहाँ पे उसके लिए मैं निकालूंगी जो इस वक्त सेपरेशन में है, स्टक है, किसी रिलेशनशिप में स्टक हैं, किसी के साथ स्टक हैं, किसी फीमेल के साथ हैं, किसी मेल के साथ हैं। अगर कंपैरिजन भी हो रहा है तो बाबू कहीं ना कहीं खुश तो कोई नहीं हो, दोनों में से कोई नहीं हो, लेकिन आपकी वाइब्रेशन और आपकी हीलिंग चाहिए, ठीक है। इमोशंस चाहिए, इस पर्सन को सक्सेस भी चाहिए, लेकिन कसम कस वाली एनर्जी है, ठीक है। तो यहाँ पे बी पॉजिटिव और बी स्ट्रांग, ठीक है। तो यहाँ जो जिसके साथ गलत और धोखा इस वक्त हो रहा है, मैं उनके लिए लास्ट में कार्ड निकाल रही हूँ। और बहुत सारे व्यूअर्स आप मैनिफेस्ट करो रिश्ते को, और कुछ व्यूअर्स अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके साथ सेलिब्रेट भी करने वाले हैं, आपके पार्टनर, और आपके तरफ बढ़ने वाले हैं, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम्स है, the fool की एनर्जी आ रहे हैं, लेकिन आने वाली एनर्जी है, जाने वाली एनर्जी है। कहने का मतलब आना और जाना, ऑन ऑफ सिचुएशन हो सकता है, the fool की एनर्जी है। तो कुछ वर्ष आपके पार्टनर आ रहे हैं, एक्शन लेने वाले हैं, लेकिन दोनों अगर स्टक एनर्जी से हो बाबू तो खुद पर वर्क कीजिए, क्योंकि डिवाइन ब्लेसिंग्स भी आपके साथ है, यूनिवर्स भी आपके साथ है, और इस पर्सन को आपका साथ, आपका प्यार चाहिए। लेकिन एक तन्हाई आपके अंदर है, या आप किसी रिश्ते में स्टक हो, किसी सिचुएशन में स्टक हो, आप दीवारें तोड़ कर निकलना चाहते हो, ये आपके साथ भी हो रहा है और आपके पार्टनर के साथ भी हो रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स, मुझे लग रहा है इस वक्त बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर जो भी हैं सोच है कि इस वक्त जो भी चल रहा है उसे चलने देते हैं, आने वाले टाइम में हम डिसीजन लेते हैं, ठीक है। कोई ना कोई डायरेक्शन मिल ही जाएगा। और अगर सेपरेशन में हो आप या आपके पर्सन तो घुटन वाली भी एनर्जी है, लेकिन आप तक पहुंचने का, देखिए इस वक्त समय देखा जाए तो कहीं ना कहीं स्टक वाली एनर्जी है, लेकिन ये सेपरेशन, आइसोलेशन, या कुछ वर्ष आप घुट रहे हो या आपके पार्टनर घुट रहे हैं, लेकिन न्यू विजन, कोई डायरेक्शन ढूंढ रहे हैं। इस वक्त सोचें कि किसी तरह जो चल रहा है चलने दो, बस एक बार प्रभु गॉड प्लीज मेरी विश पूरी कर दो और हम दोनों को मिला दो। तो ये आपके पार्टनर की भी वाइब्रेशन है, ये वो भी काफी आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स मुझे लग रहा है, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून है, नाइन ऑफ कप्स है, द डेविल है, तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपको पाना भी चाहते हैं, जो इनको वो पूरी नहीं हो रही है। आप जो, जो प्यार चाहिए, हीलिंग चाहिए, जो विश है वो पूरी नहीं हो रही। लेकिन मुझे लग रहा है कि ये मिलने की शुरुआत कर रहे हैं और बहुत जल्द रीयूनियन के चांस है, क्योंकि व्हील है, नाइन ऑफ कप्स है, द डेविल है, तो ये बंदा बहुत जल्द मिलने वाले हैं आपको, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर स्टक वाली एनर्जी में है, किसी के साथ हैं, किसी सिचुएशन में है, या दोनों में गलतफहमियां हैं। स्टक वाला, स्टक वाली जो है, बंधा हुआ जो इंसान फील करता है, यहाँ आप भी हो सकते हो, आपके पार्टनर भी हो सकते हैं, ठीक है। अब मैं कार्ड उनके लिए निकालूंगी जो जिन्हें लग रहा है कि आपके साथ सेपरेशन है, धोखा हुआ है, आप सोते नहीं हो, लेट नाइट जागते हो, पुरानी यादों में रहते हो, चीजें कैसे गलत हो गई इसके बारे में सोचते हो, तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आपके पार्टनर किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो मैं उनके लिए कार्ड निकालूंगी, इस कार्ड को क्लियर करूंगी, क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो मेरे व्यूअर्स के लिए क्या ट्रू इंटेंशन है, जिनके साथ धोखा और चीट हो रहा है, उनके लिए मैं कार्ड निकालना चाहूंगी। एंजल्स प्लीज गाइड करें, मेरे व्यूअर्स को क्लियर करें, उनके साथ धोखा और चीट हो रहा है। अगर मेरे व्यूअर्स स्टक वाली एनर्जी में हैं तो क्या उनके पार्टनर उनके साथ धोखा और चीट कर रहे हैं, क्या उनको प्यार करते हैं, क्लियर करें। सच्चाई क्या है, एंजल्स प्लीज गाइड करें। सच्चाई क्या है, एंजल्स प्लीज गाइड करें। ट्रू इंटेंशन क्या है, क्या किसी और के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो मेरे व्यूअर्स के साथ उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है। Seven of swords, four of swords, celebration की एनर्जी है, एंजल्स प्लीज गाइड करें। मेरे व्यूअर्स के मन में जो भी गलतफहमियां हैं या वो स्टक हैं, उनके लिए एक कार्ड दें, एंजल्स प्लीज गाइड करें। Two of swords, yes dear, यहाँ पे देखिए बहुत अच्छी वाइब्रेशन, आप घबराइएगा नहीं, मैं आपको गाइड कर देती हूँ बाबू, ठीक है। देखिए ब्रेकअप हुआ है शायद एट ऑफ कप्स में, देखिए रिवर्स में आप देख सकते हो, लेकिन ये बंदा आएगा, ये बंदी आएगी, ठीक है, ये रिवर्स में है। और देखिए टू ऑफ सोर्ड्स, तो यस आपके अगर आप इस वक्त आपको ऐसा लग रहा है किसी की सच्चाई सामने आई है, तो यहाँ टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, ठीक है। अब टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, ये पर्सन के अंदर आपके लिए इमोशंस है, आपको इन्होंने छोड़ा नहीं है, ये कहना चाहते हैं। इस वक्त दोनों तरफ बैलेंस करना चाहते हैं और इस वक्त इमोशंस आपके लिए है। इस वक्त इस शायद सिचुएशन में बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन हाँ थर्ड पार्टी इशू है। अगर जिनको धोखा और चीट मिला है, स्टक वाली एनर्जी में है, तो यहाँ पे उनके लिए है कि हाँ टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी थर्ड पार्टी इशू है, लेकिन आपका रिश्ता खास है, यूनिक है।
टू ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो जिनके ये सवाल थे कि आपके साथ धोखा चीट हो रहा है, अभी अभी आपको जानकारी मिली है, तो आपकी वाइब्रेशन अलग है, आप फ्लावरिंग हो, टू ऑफ कप्स हो, ठीक है, आपकी वाइब्रेशन ही अलग है, आप यूनिक चीज हो, आपको ये छोड़ नहीं सकते। यहाँ भी वही एनर्जी है, कंफ्यूज जरूर है लेकिन इमोशंस हैं आपके लिए, आपको छोड़ा नहीं है इन्होंने। थोड़े समय के लिए इन्होंने, हो सकता है कुछ ब्लॉकेज की वजह से ये भटक रहे हो, बट आप उनके लिए बने हो। डिवाइन ब्लेसिंग्स है, टू ऑफ कप्स इमेजिन करते हैं तो ये प्यार है, ये ट्रू लव है, ठीक है। तो ये उनके लिए है। बहुत सारे व्यूअर्स ये बहुत जल्द आपसे मिलेंगे भी, ऐसी एनर्जी है, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स आप स्टक हो, आपके साथ धोखा अगर हो रहा है, थर्ड पार्टी के साथ है, ये उनके लिए है, ठीक है। और ये विश भी पूरी होगी। चीजें आपसे छुपाई गई हैं लेकिन इन्होंने आपको छोड़ा नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स ट्रैवल भी दिख रहा है, सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, तो बहुत सारे व्यूअर्स बातचीत हो सकती है, ट्रैवल हो सकता है और विश भी पूरी हो सकती है। तो कुछ वर्ष उनके लिए उनके सवालों का जवाब था कि जिनके साथ इस वक्त धोखा और चीट हुआ है तो आपको उन्होंने छोड़ा नहीं है, आपकी रियूनियन होगी, ये विश भी पूरी होगी। लेकिन यहाँ पे guidance को फॉलो करना है, सेल्फ डिसीजन आपको लेना है, यहाँ से निकलना है, ठीक है, खुद पर वर्क करना है। ये बंदा आपसे प्यार करता है, इमोशंस और जागने दीजिए। अगर इन्होंने इस वक्त आपके साथ चीट किया है या किसी प्रकार का आपके साथ धोखा हो रहा है तो चिंता ना करें, इनके साथ भी वही होती है, ठीक है। तो इमोशंस है, छोड़ा नहीं, और टू ऑफ कप्स है, तो आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो। ये आएंगे आएंगे आएंगे, बस आप, आप खुद को बदलो। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर, देखिए आप दोनों की एनर्जी देखा जाए तो मिक्स एनर्जी भी है, मूड स्विंग्स वाली एनर्जी है, प्यार भी है, सेपरेशन भी है, घुटन भी है, कहीं से निकलना भी है, मिलना भी है, रिश्ते को भी मैनिफेस्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर एक्शन लेने वाले हैं, आपके तरफ बढ़ने वाले हैं। थ्री थ्री की वाइब्रेशन है और सेवन नंबर की वाइब्रेशन है यहाँ पे, और कुछ के लिए मुझे लग रहा है सेवन नंबर, सेवन सेवन की वाइब्रेशन और थ्री थ्री की वाइब्रेशन है, ठीक है। तो ये है जी आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। God bless you, thank you.